Second year chapter 16 hydrocarbons. सबसे पहले हम अपने रिड्यूस सिलेबस की बात कर लें कि हाइड्रोकार्बन्स नामी चैप्टर में क्या कुछ मौजूद है, हम क्या कुछ पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हाइड्रोकार्बन्स की इंट्रोडक्शन, फिर टाइप्स, अल्केन, साइक्लोअल्केन्स, नॉमेनक्लेचर, जो कि सारी हम एक ही साथ पढ़ चुके हैं, सबको मिला के तमाम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को, फिर इनकी physical properties, alkenes का Structure और रिएक्शन ऑफ अल्केन, जो कि एक दो रिएक्शन हैं जो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। चूँकि अल्केन्स हम पढ़ चुके हैं तो हमारा फोकस होगा इस वीडियो में अल्कीन्स पे। अब अल्कीन्स में क्या कुछ शामिल है, तो अल्कीन्स में इनकी नॉमेनक्लेचर जो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, फिर Structure है, तो जनाब हम Structure of alkenes से स्टार्ट लेंगे, preparation ऑफ alkenes जो दो रिएक्शंस हैं वो, और फिर reactions of alkenes. Reaction of alkenes काफ़ी ज़्यादा हैं और आज हम इन तमाम टॉपिक्स को पढ़ रहे हैं, इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं। और इसके बाद फिर इसी चैप्टर में आइसोमेरिज्म आप देख रहे हैं, अल्काइंस हैं, उनकी नॉमेनक्लेचर, फिर उनका Structure, उनकी physical properties, इसी तरह फिर preparation ऑफ अल्काइंस और इस तरह एसिडिटी ऑफ टर्मिनल अल्काइंस। तो आप देख रहे हैं काफ़ी कुछ दिया गया है और हम वक्त के साथ साथ ये तमाम चीज़ें मैं बार बार आपके सामने लाऊंगा जो भी हैं। तो आज का हमारा जो फोकस है, आ, ये हम पढ़ चुके हैं हाइड्रोकार्बन्स, तो आज का हमारा फोकस जो है तो वो सिर्फ अल्कीन्स हैं और नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम फिर आइसोमेरिज्म की बात करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट ले लेते हैं। अल्कीन्स हैं क्या? अल्कीन्स जनाब ऐसे कंपाउंड्स हैं कि जिनमें कार्बन कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड मौजूद होता है। कार्बन कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड मौजूद है, यानी एटलीस्ट एक डबल बॉन्ड होना चाहिए, हो सकता है ज़्यादा मौजूद हों। लाइक फॉर एग्जांपल आप ले लेते हैं ब्यूटाडाइन, वन थ्री ब्यूटाडाइन, तो उसमें दो डबल बॉन्ड्स हैं और इनका जो जनरल फार्मूला बनता है तो C N H two N, तो ये इनका फार्मूला है। अल्कीन्स जो है तो सिंपलेस्ट जो अल्कीन है तो वो ईथीन है, जिसे हम इथाइलिन कहते हैं, ये वाला। फिर इसके बाद कॉमन नेम इसका है प्रोपाइलिन। अच्छा, तो यहाँ पे मैंने इनकी कॉमन नेम्स हम डिस्कस करेंगे, चूँकि आईयूपैक नेम्स हम ऑलरेडी बड़ी डिटेल के साथ डिस्कस कर चुके हैं, तो वो भी आएंगे साथ साथ, लेकिन कॉमन नेम्स पे हमारी ज़्यादा कंसंट्रेशन होगी। तो जनाब ये प्रोपाइलिन है और फिर ये है आइसोब्यूटाइलिन। आइसोब्यूटाइलिन मतलब एक ब्रांच है, है तो चार कार्बन है तो ब्यूटाइलिन, लेकिन एक ब्रांच आ गए तो हम किसी के ऐसे कंपाउंड्स को हम फिर कहते हैं आइसो कंपाउंड्स।
फिर अगर हम आ, इस ब्यूटाइलिन की बात कर ले तो ये आप देख रहे हैं चार कार्बन है और ग्रीक्स अल्फ़ाबेट्स में इनकी पर नंबरिंग की गई है ग्रीक्स अल्फ़ाबेट्स को यूज करके, तो अल्फ़ा बीटा गैमा सिग्मा। तो चूंकि कार्बन अल्फ़ा और बीटा जो कार्बन एटम्स हैं उनके दरमियान चूंकि ये डबल बॉन्ड मौजूद है, तो लिहाजा इसको अल्फ़ा ब्यूटाइलिन का नाम दिया गया। ये आईयूपैक सिस्टम के आने से पहले की बात है। अब आजकल ये नहीं इस्तेमाल होता, because अगर आप देख लें तो ग्रीक अल्फ़ाबेट्स हैं, ख़ास उनकी तादाद है और वो जब ख़त्म हो जाएंगे और उससे ज़्यादा कार्बन एटम्स पर होंगे किसी कंपाउंड्स में तो उसकी नोमेनक्लेचर में मसला हो जाता है। तो ये सिंपल कंपाउंड्स के लिए इस्तेमाल किया करते थे और फिर आगे फिर जो कॉम्प्लिकेटेड कंपाउंड्स हैं उनके लिए ये सिस्टम सही नहीं था, ये अप्लाई नहीं हो सकता था। तो फिर साइंटिस्ट बैठ के तो उन्होंने आईयूपैक सिस्टम बनाया। तो ये अल्फा ब्यूटाइलिन है, अल्फा और बीटा कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड है। यहाँ पर आप देख रहे हैं बीटा और सिग्मा, सॉरी बीटा और गेमा के दरमियान है, तो लो, लोअर नंबर सेलेक्ट किया गया और इसको कहा गया beta butylene, alpha beta gamma और फिर सिग्मा। तो ये है बीटा ब्यूटाइलिन। अब जरा बात हो जाए Structure की। Alkenes में जो सिंपलेस्ट अल्कीन है वो है इथाइलिन और हम उसके Structure को डिस्कस करेंगे यहाँ पे। ये हमारा एक स्टैंडर्ड होगा। इथाइलिन में दो कार्बन एटम हैं और दोनों जो कार्बन एटम्स हैं वो दोनों sp2 hybridized है। अब ये sp2 hybridization क्या है इस पे भी बात होगी। और आ, कार्बन के पास जो कार्बन है इथाइलिन का, तो उसके पास होते हैं तीन sp2 hybridized orbital. तो एक पी जो है वो अनहाइब्रिडाइज रह जाता है और वो आ, इस प्लेन के बिल्कुल परपेंडिकुलर होता है कि जिस प्लेन में ये तीनों हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल्स मौजूद हैं। और ये जो हमारे पास जो बॉन्ड्स हैं इथीन के या इथाइलिन के, तो इस पे हम बाद में वापस आएंगे, ये मैं आपको फिर बता दूंगा। तो सबसे पहले हम जरा कार्बन के इस हाइब्रिडाइजेशन की बात कर लें। कार्बन जो ग्राउंड स्टेट में है, प्रोटॉन नंबर आप जानते हैं इसका सिक्स है, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसकी फिर होगी one s two, two s two और टू पी टू। तो जनाब ये है one s two, two s two और two p x one, two p y one और टू पी जेड खाली है। और हुंड्स रूल के मुताबिक ये अनपेयर रहेंगे, पेयर अप नहीं होंगे, because इन तमाम इन तीनों ऑर्बिटल्स की एनर्जी जो है तो बिल्कुल बराबर है। नेक्स्ट जो है, जब थोड़ी सी एनर्जी मिल जाती है ड्यूरिंग रिएक्शंस तो कार्बन एटम एक्साइटेड स्टेट में आ जाता है। अब एक्साइटेड स्टेट क्या है? एनर्जी जब मिलती है तो ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं टू एस टू वाले, ये अनपेयर होके तो एक इलेक्ट्रॉन टू पी जेड में चला जाता है।
अब sp2 hybridization क्या है? sp2 hybridization ये है कि एक s और दो p ये मिक्स हुए और हमारे पास तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल आ गए। ये तीन है और हर एक sp2 hybrid है। अच्छा, अब ये जो है ये अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है, आपकी मर्जी, आप इसको जो भी नाम देना चाहें, टू पी वाई कहें, टू पी एक्स कहें, टू पी जेड कह दें, तो ये अनहाइब्रिडाइज हैं। अच्छा, अब शेप के लिहाज से आप स्लाइड में देख सकते हैं, ये कार्बन का व-, आ, एक एस है, लेकिन याद रखिए कि ये टू एस है, ये वन एस का मतलब यह है कि ये एक एस ऑर्बिटल है, पहले शेल का नहीं है। अच्छा, और ये दो पी ऑर्बिटल हो गए, तो जब मिक्सिंग होगी तो तीन ऑर्बिटल आएंगे और तीनों का शेप एक जैसा होगा। याद रखिएगा न्यूक्लियस यहां पर मौजूद है, कार्बन का न्यूक्लियस यहां पे है, ये है हमारे पास एक एस, फिर इसी कार्बन का न्यूक्लियस, या जाहिर है ये एक ही कार्बन एटम के दो ऑर्बिटल्स हैं, यहां पर न्यूक्लियस है और ये दो पी ऑर्बिटल हैं जो कि इस वक्त अनहाइब्रिडाइज हैं। अच्छा, अब ये sp2 hybridized carbon atom है, न्यूक्लियस यहां पर है और आप देख रहे हैं कि इस साइड पे हमने इसका बड़ा लोब बना दिया है, जिस बात का सबूत है कि दर हकीकत ये जो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल होते हैं ये एटॉमिक ऑर्बिटल नहीं होते, बल्कि ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। ये मॉलिक्यूल में मौजूद है, ये मॉलिक्यूल का हिस्सा है। और जो, आ, हमारे पास जो दूसरा जो बॉन्डेड एटम है तो वो इस साइड पे मौजूद है, यहां पर इधर दूसरा एटम है। अच्छा, अब जरा देखें कि ये तीनों जो ऑर्बिटल हैं sp2, तो ये एक ही प्लेन में मौजूद है और आप एंगल देख सकते हैं कितना है, 120 का, because ये पूरा एंगल यहां से यहां तक 360 का है। तो अगर आप इसे तीन पे डिवाइड कर दें, because ये तीन एंगल हुए, एक ये एक ये, तो अगर आप 360 डिवाइडेड बाय 3 कर लें तो फिर आपके पास ये आता है 120 डिग्री का। So hybridization of 1s and 2p orbital to produce 3 sp2 hybrid orbitals, that is called sp2 hybridization. अब जरा हम 2pz को भी इन्वॉल्व कर लें जो अनहाइब्रिडाइज हैं। या आप देख रहे हैं ये एक ही प्लेन में मौजूद हैं, तीन sp2 hybrid orbital, और जो 2pz है या 2py जो भी आप लें तो वो इसके इस प्लेन के परपेंडिकुलर है और ये है कार्बन एटम का न्यूक्लियस। अब जरा दो कार्बन एटम ले लें, because ethylene में दो ही हैं, सो हमने दो कार्बन एटम लिए, एक ये है इसका न्यूक्लियस कार्बन का, दूसरे एटम का न्यूक्लियस ये है। अब ये हमारे पास ओवरलैप जो है तो ये sp2 sp2 overlap हो गई है और ये कार्बन कार्बन के दरमियान क्या बन, ये कार्बन कार्बन के दरमियान जो है ये सिग्मा बॉन्ड बन गया है। ये जो आप देख रहे हैं कार्बन और कार्बन के दरमियान ये सिग्मा बॉन्ड बना और ये है sp2 sp2 sigma bond. अच्छा, जिसकी हमने यहां पे बात की है, ये जो आप देख रहे हैं टोटल बॉन्ड्स कितने हैं, इथाइलिन में टोटल बॉन्ड 6 हैं, एक बॉन्ड जो है sp2 sp2 sigma bond है जो कि कार्बन के दरमियान है, जिसे आप ये देख रहे हैं। अच्छा, फिर कार्बन का sp2 hydrogen के 1s के साथ ओवरलैप करके sp2s sigma bond बनाता है। यहां पर भी कार्बन का sp2 hydrogen के 1s के साथ मिलके sp2s sigma bond, और इस तरह ये भी sp2s और ये भी sp2s sigma bond. तो जनाब ये चार बॉन्ड बने, कार्बन हाइड्रोजन, कार्बन हाइड्रोजन, यहां पर कार्बन हाइड्रोजन और ये भी कार्बन हाइड्रोजन। तो ये चार बॉन्ड बने और ये चारों बॉन्ड यानी एक ये, दूसरा ये, फिर तीसरा ये आप देख रहे हैं, चौथा बॉन्ड ये है। तो ये जो चारों बॉन्ड बने हैं ये sp2s sigma bond से बने हैं। जैसे कि यहां पे आप देखें ये है sp2s sigma bonds कितने हैं, चार हैं। अब एक बॉन्ड रह जाता है और वो हमारे पास है पाई बॉन्ड। पाई बॉन्ड ये जो हमारे पास 2py और ये 2py unhybridise हैं तो ये पैरेलल ओवरलैप कर लेते हैं, जैसे कुछ लोग साइड वाइज भी कहते हैं, कुछ पैरेलल ओवरलैप भी कहते हैं। तो ये ओवरलैपिंग हो जाती है, यानी अपने इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड का अपोजिट स्पिन, इनका जो अपोजिटली स्पिनिंग इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक्चुअली तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, तो उनके दरमियान अट्रैक्शन हो जाती है। Electron is a tiny magnet, every charge particle when it moves it creates magnetic field. So electron spin करता है और उस स्पिन की वजह से इलेक्ट्रॉन एज ए मैग्नेट काम करता है। और ये जो टू पी वाई हैं तो ये पैरेलल ओवरलैप करके पाई बॉन्ड बनाते हैं। अच्छा, याद रखिएगा कि ये पाई बॉन्ड जो है तो ये एक ही पाई बॉन्ड है, क्लाउड डिस्ट्रीब्यूट है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो पेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, तो यहाँ पर ज्यादा प्रोबेबिलिटी है, यहाँ पर है, यहाँ पे प्रोबेबिलिटी बड़ी कम है ये जो है। तो लिहाजा आप इस तरह भी आप रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं कि ये जो बॉन्ड एक्सिस है ना, सिग्मा बॉन्ड, तो इसके ऊपर और इसके नीचे आप ये लोब्स बना दें तो ये पाई बॉन्ड को रिप्रेजेंट करता है। सो ये है इथाइलिन का Structure कि जिसमें कार्बन कार्बन सिग्मा बॉन्ड मौजूद है, ये दोनों कार्बन sp2 hybridised हैं और कार्बन हाइड्रोजन सिग्मा बॉन्ड हैं चार, कार्बन कार्बन सिग्मा बॉन्ड है एक और फिर पाई बॉन्ड एक मौजूद है। और ये वो तमाम डिटेल हैं, आप नोट करना चाहें तो आप नोट कर सकते हैं यहाँ से, और स्क्रीनशॉट्स लेना चाहें तो भी आप ले सकते हैं अपने लिए। तो अच्छा, यहाँ पर एक बात, ये बॉन्ड लेंथ है, कार्बन हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड जो है और carbon carbon double bond, carbon carbon double bond की लेंथ ये है 1.34 एंगस्ट्रम, या आप कह सकते हैं 134 पिकोमीटर।
चूंकि कार्बन एटम में दो शेल्स होते हैं तो दो शेल ये हो गए, दो ये हो गए, टोटल चार शेल्स बने, तो बॉन्ड लेंथ ये वाली ज़्यादा होगी। फिर जब कार्बन हाइड्रोजन की बॉन्ड की हम बॉन्ड लेंथ की बात कर लें, इस बॉन्ड की लेंथ की बात कर लें, तो कार्बन में दो शेल्स हैं, हाइड्रोजन में एक है, तो ज़ाहिर है 1.09, तो ये टोटल के तीन शेल्स बनते हैं, कार्बन के दो, हाइड्रोजन का एक, तो ये बॉन्ड लेंथ जो है ये कम होगी। आप इसे वन ज़ीरो नाइन पिकोमीटर भी कह सकते हैं, 1.09 एंगस्ट्रम भी कह सकते हैं। अच्छा जनाब, अब हम बात कर लेते हैं preparation की। अल्कीन्स को प्रिपेयर किया जाता है बाय एलिमिनेशन रिएक्शन। अल्कीन्स को हासिल किया जा सकता है पेट्रोलियम से, प्रोसेस जो है वो क्रैकिंग कहलाता है। क्रैकिंग का लफ्ज़ मतलब तो बॉन्ड ब्रेकिंग है। They can also be synthesized in laboratories. और कैसे बनाते हैं? Elimination reaction. एलिमिनेशन रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन है, एलिमिनेट, रिमूव कर देना, ठीक है। तो एलिमिनेशन रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन है कि जिसमें एडजेसेंट कार्बन एटमों से, एडजेसेंट कार्बन एटमों से ग्रुप्स रिमूव कर दिए जाते हैं या एटम्स रिमूव कर दिए जाते हैं और उनके दरमियान डबल बॉन्ड बनता है। अब ये कैसे रिमूव होते हैं? तो सबसे पहले हम ले लेते हैं अल्कोहल्स की डिहाइड्रेशन करके। हम जानते हैं कि अल्कोहल में OH ग्रुप मौजूद है। अब डिहाइड्रेटिंग एजेंट जो स्ट्रॉन्गेस्ट डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स में आता है तो आ, वो आ, आप जानते हैं फास्फोर फास्फोरस पेंटाक्साइड है। सो हम इस्तेमाल कर सकते हैं सल्फ्यूरिक एसिड भी और इस तरह और भी हैं डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स। तो सबसे पहले तो ये डिहाइड्रेशन का मतलब है डी मींस रिमूवल या माइनस, और हाइड्रेशन, हाइड्रेशन ये पुराना वर्ड है, इस्तेमाल हो रहा है पानी के लिए, हाइड्रा। तो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल में ये होता है कि हम एक कार्बन एटम से OH रिमूव करते हैं, दूसरे से हाइड्रोजन। लेकिन ये कैसे रिमूव होगा? इसके लिए याद रखिएगा कि ऑक्सीजन बड़ा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, लेकिन उसका दूसरा शेल है, मतलब ये छोटा एटम है, तो ये जो बॉन्ड है ये शॉर्ट बॉन्ड है। शॉर्ट बॉन्ड जो होता है तो वो एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। Shorter bond is a stronger bond. और इस तरह जो लॉन्गर बॉन्ड है तो वो एक वीकर बॉन्ड होता है। सो बड़े बॉन्ड आसानी से टूटते हैं, जो छोटे बॉन्ड्स हैं वो आसानी से नहीं टूटते। तो ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव तो है, बड़ा पोलर भी है, यहाँ पे माइनस चार्ज है, पार्शल पार्शियली नेगेटिवली चार्ज है ये ऑक्सीजन एटम, और ये जो कार्बन एटम है ये पार्शियली पॉजिटिवली चार्ज है। ऑक्सीजन पे दो लॉन पेयर्स भी मौजूद हैं। तो जब हम सल्फ्यूरिक एसिड इसमें डालते हैं डिहाइड्रेटिंग एजेंट के तौर पे, तो फिर ये अपना लॉन पेयर इसे देता है, कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा। अब ये बनेगा ओ एच टू।
दो हाइड्रोजन एटम होंगे। अब इस ऑक्सीजन पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, तो जब इस पे पॉजिटिव चार्ज आया, जैसा कि इधर आप देख रहे हैं, अब इस ऑक्सीजन की जो इफेक्टिव इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि ऑक्सीजन में ऑक्सीजन को एक और प्रोटॉन हेल्प कर रहा है, गोया ऑक्सीजन के बाद जो है तो वो फ्लोरीन आता है पीरियोडिक टेबल में। सो गोया इसकी जो इफेक्टिव इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो ऑलमोस्ट फ्लोरीन के बराबर होगी। तो अब ये बॉन्ड टूट सकता है इजीली, तो इसने इलेक्ट्रॉन खींच लिए यहाँ से और ये as a H two O remove हुआ। तो जैसे ही रिमूव होगा तो ये बनेगा सी एच थ्री, ये होगा सी एच टू और इस पे आएगा पॉजिटिव चार्ज। तो चूंकि ये प्राइमरी कार्बोकेटायन है तो ये बनेगा नहीं, तो जैसे ही ये रिमूव होगा फौरन ही सल्फ्यूरिक एसिड का जो बाइसल्फेट है, हाइड्रोजन आयन तो यहाँ पे यूज हुआ ना, तो बाइसल्फेट रह गया H S O four negative, वो H S O four negative इस हाइड्रोजन को रिमूव करता है एज ए प्रोटॉन। तो जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो यहाँ पे रह जाएगा और जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ पे आया ये शिफ्ट हो जाएगा यहाँ तक और इधर डबल बॉन्ड बनता है। सो, मतलब ये है कि हमने डिहाइड्रेशन कर दी, यहां से OH रिमूव किया, यहां से हाइड्रोजन रिमूव हुआ, यानी गोया H two O remove हुआ, लेकिन ये खुद नहीं रिमूव होता, हमें इसके लिए डिहाइड्रेटिंग एजेंट की जरूरत है। और इस रिएक्शन के लिए 120 डिग्री सेल्सियस से लेके, अ, 170 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर दरकार है। Sulphuric acid, phosphoric acid, phosphorus pentoxide, phosphorus trioxide, ये तमाम डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स हैं, इनमें से किसी को भी आप यूज कर सकते हैं। तो ये एक, अ, रिएक्शन है मॉडल। अगर आपने फॉर एग्जांपल प्रोपेनोल लिया तो you will get propene, 1 butanol लिया तो आपने, अ, 1 ब्यूटीन हासिल किया, वगैरह वगैरह। तो अल्कोहल से अल्कीन्स बनाए जा सकते हैं। ये दूसरा रिएक्शन है और रिएक्शन का नाम है डी हाइड्रो हेलोजिनेशन, मतलब डी यानी रिमूवल, हाइड्रो यानी, आ, हाइड्रोजन का रिमूवल और हेलोजन का रिमूवल। तो जब हाइड्रोजन और हेलोजन यानी हाइड्रोजन हैलाइड, सो डीहाइड्रोहेलोजिनेशन जो है it is the removal of hydrogen halide from an alkyl halide. कोई सा अल्काइल हैलाइड आप लेते हैं और उसमें से आप हाइड्रोजन हैलाइड को रिमूव करते हैं, यानी गोया ये आप देख रहे हैं ना इथाइल ब्रोमाइड, तो उसमें से हमने एच बी आर को रिमूव कर दिया है। कैसे? इसके लिए हमें चाहिए पोटाशियम हाइड्रोक्साइड और उसका अल्कोहलिक सोल्यूशन। ख्याल रखिएगा कि अगर आपने पोटाशियम हाइड्रोक्साइड को अल्कोहल में डिसॉल्व नहीं किया, आपने पानी में डिसॉल्व किया, तो फिर जनाब जैसे ये ब्रोमीन रिमूव होगा, जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है ना, तो वो यहां पे अटैच हो जाएगा।
सो इथाइल ब्रोमाइड से इथाइल अल्कोहल हासिल होगा। तो इस चीज का ख्याल रखिएगा कि हमने पोटाशियम हाइड्रोक्साइड को अल्कोहल में डिसॉल्व कर देना है। तो फिर कैसे रिएक्शन होगा? अल्कोहल में डिसॉल्व कर दिया तो ये आयोनाइज हो जाएगा, पोटाशियम आयंस बनेंगे, हाइड्रोक्सिल आयंस बनेंगे। याद रखिएगा कि पोटाशियम आयंस यहाँ पर स्पेक्टेटर आयंस हैं। स्पेक्टेटर मतलब तमाशाई है। ये पहले भी डिसॉल्व फॉर्म में था पोटाशियम आयन, उसके इर्द गिर्द अल्कोहल के मॉलिक्यूल्स मौजूद थे और आयन डायपोल फोर्सेस की वजह से उसके साथ बाउंड थे, और रिएक्शन के बाद भी ये पोटाशियम जो होगा ये डिसॉल्व फॉर्म में ही रहता है, ये रिएक्शन में हिस्सा नहीं लेता। रिएक्शन में जो हिस्सा लेता है वो हाइड्रोक्सिल आयन है। अच्छा, अब यहाँ पे ब्रोमीन को रिमूव करने के लिए किसी की हेल्प नहीं चाहिए। क्यों? ब्रोमीन का खुद ही अंदाजा लगाएं, टॉप पे फ्लोरीन है जिसमें दो शेल्स हैं, और इसी ग्रुप में हेलोजन्स में नीचे जाइएगा तो क्लोरीन है जिसमें तीन शेल्स हैं, क्लोरीन के बाद फिर ब्रोमीन है, जनाब चार शेल्स हो गए, चार शेल्स इसके हैं, दो इसके हैं, तो कितने हो गए? छह। तो ये बॉन्ड लेंथ बहुत ज्यादा है, longer bond is a weaker bond. ये बॉन्ड खत्म हो जाएगा, ये यहां से इलेक्ट्रॉन खींच के एज ए ब्रोमाइड आयन चला जाएगा। ठीक है जी, स्पेक्टेटर नहीं है ये। कैसे? कि यहाँ पे कोवेलेंटली बॉन्डेड था, लेकिन रिएक्शन के बाद फिर ये ब्रोमाइड आयन डिसॉल्व फॉर्म में होगा, तो इसने रिएक्शन में हिस्सा लिया। अगेन वही बात कि ये ब्रोमीन अगर इलेक्ट्रॉन ले तो कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, लेकिन ये तो प्राइमरी कार्बोकेटाइन हुआ। प्राइमरी कार्बोकेटाइन का मतलब ये है कि इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है और ये जो पॉजिटिवली चार्ज्ड कार्बन एटम है ये एक ही कार्बन के साथ अटैच, इसके साथ, तो ये primary carbocation. Primary carbocation stable नहीं होते because इसका जो चार्ज है ये बड़ा एक्सपोज्ड होता है, इसके एक साइड पे प्रोटेक्टिंग ग्रुप है, तो इधर से इस पे कोई अटैक नहीं कर सकता, लेकिन ये हाइड्रोजन इसको कोई प्रोटेक्शन नहीं देते, ये बड़े छोटे होते हैं, तो इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है और हर साइड से इस पे अटैक किया जा सकता है। लेकिन इस वक्त ये हमारे पास एलिमिनेशन रिएक्शन है, हमने पोटाशियम हाइड्रोक्साइड को अल्कोहल में डिसॉल्व किया तो ये रिमूव हुआ एज ए ब्रोमाइड, और अब जो हाइड्रोक्सिल आयन है ना, तो यहाँ पे जो हाइड्रोक्सिल जो पीछे हैं यहाँ पे, उसके सबसे ज्यादा चांसेस हैं कि वो इस हाइड्रोजन को या इसको या इसको रिमूव करे एज ए प्रोटॉन। और इसको क्यों रिमूव करेगा एज ए प्रोटॉन, इनको क्यों नहीं करता? चले इनको रिमूव कर दे। फिर, फिर ये हुआ कि इस कार्बन के दो बॉन्ड्स हो गए और इस पे आ गया, यहां पर आप देखेंगे कि न्यूट्रल भी हो जाएगा, एक लॉन पेयर भी आ जाएगा इस पे, तो ये कार्बन डाइवैलेंट है, एक लॉन पेयर है, तो टोटल के छह इलेक्ट्रॉन हो गए। कार्बन डाइवैलेंट कार्बन स्टेबल नहीं है, जब उसके दो बॉन्ड्स होंगे और उसके ऊपर एक लॉन पेयर भी होगा तो ये, ये जो हाइड्रोक्सिल आयन है ये इनसे नहीं रिमूव कर सकता। लेकिन अगर इस कार्बन को देखें ये पॉजिटिवली चार्ज होता जा रहा है तो ये इस कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींचेगा और इस कार्बन के साथ जो बॉन्डेड हाइड्रोजन है तो ये कार्बन उनसे इलेक्ट्रॉन खींचता है, तो ये जो तीनों हाइड्रोजन एटम्स हैं तो ये पार्शियली पॉजिटिवली चार्ज्ड हैं।
सो जो हाइड्रोक्सिल आयन पीछे यहाँ पे मौजूद है, चूंकि ये तो कंटेनर है, हर साइड पे हाइड्रोक्सिल आयन है, तो हाइड्रोक्सिल आयन इस हाइड्रोजन को जो कि पार्शियली पॉजिटिवली चार्ज है इसको रिमूव कर देगा एज ए एच टू ओ। अच्छा, अब लॉन पेयर यहाँ पे रहेगा, ये कार्बन पॉजिटिव होता जा रहा है, ये लॉन पेयर इधर शिफ्ट हो जाएगा और आपके पास बन जाता है डबल बॉन्ड। तो इस तरीके से हमने, अ, एलिमिनेशन रिएक्शन के जरिए अल्कीन बना दिए। अब हम जरा physical properties की बात कर लें और फिर, अ, नेक्स्ट वीडियो में हम, हम इनकी, अ, जो केमिकल रिएक्शंस हैं, because वो काफ़ी ज़्यादा हैं, वीडियो बहुत बढ़ जाएगी, तो नेक्स्ट रिएक्शन, अ, नेक्स्ट वीडियो में हम इसके फिर रिएक्शंस पढ़ेंगे। तो physical properties यहाँ पे हो जाती हैं। याद रखिएगा कि जो, अ, स्टेट के लिहाज से है तो इब्तिदाई जो तीन अल्कीन्स है ना, यानी ईथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन, ये रूम टेम्परेचर पर गैसेस हैं। और अगर लीनियर अल्कीन देखें कंटेनिंग 5 टू 16 कार्बन एटम, या कुछ जगहों पे 17 तक आ जाता है लेकिन 16 तक है ये, 5 टू 16 कार्बन एटम और लीनियर हो, मैं स्ट्रेट चेन की बात कर रहा हूं, तो ऐसे कंपाउंड, ऐसे अल्कीन जो है तो they are liquids, जबकि जिन अल्कीन्स में, लीनियर अल्कीन्स में 17 कार्बन एटम्स हैं या इससे ज्यादा, तो वो जो अल्कीन्स हैं वो सॉलिड्स हैं। तमाम के तमाम अल्कीन्स कलरलेस हैं। हाँ, मैं सिंगल, अ, एक डबल बॉन्ड की बात कर रहा हूं, because जब आप डबल बॉन्ड बढ़ जाते हैं तो फिर कलर आ जाता है। तो हम सिंगल जो एक ही डबल बॉन्ड हो जिन अल्कीन में, हम उनकी बात करें, they are colourless, they are odourless, इनकी कोई स्मेल नहीं होती। लेकिन ईथीन जो है तो उसकी थोड़ी सी प्लेजेंट स्मेल है, ठीक है जी, कोई परफ्यूम भी नहीं है, लेकिन ऐसे भी नहीं है कि कोई रिपग्नेंट टाइप और बदबूदार नहीं है, प्लेजेंट स्मेल है। They are less volatile than corresponding alkanes. अगर हम कार्बन एटम्स की तादाद सेम रखें तो अल्केन्स का बॉइलिंग पॉइंट जो होगा वो सबसे कम होगा, अल्कीन्स का ज्यादा होगा और अल्काइंस का फिर सबसे ज्यादा होगा। रीजन, रीजन यह है कि अल्कीन्स में जो पाई बॉन्ड है, वो जो क्लाउड है, वो बाहर को एक्सपोज है, तो ज्यादा एरिया पे वो डीलोकलाइज हो सकता है, तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस, लंदन फोर्सेस मतलब वो इनमें ज्यादा होती हैं, तो लिहाजा इनका बॉइलिंग पॉइंट जो है वो अल्केन्स के मुकाबले में ज्यादा है। ये पानी में इनसॉल्युबल है, लेकिन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स, अल्कोहल वगैरह आप ले लें तो उनमें ये सॉल्युबल होते हैं। तमाम के तमाम alkenes they are lighter than water. सिर्फ अल्कीन नहीं है, जनरल बात याद रखिएगा कि सारे हाइड्रोकार्बन जो हैं they are lighter than water, पानी से ये हल्के हैं। सो अगर आ, पानी में आप इनको डाल लेते हैं लाइक केरोसिन ऑयल और पेट्रोल और डीजल, they are alkanes, फिर अल्कीन्स ले लें आप, तो ये तमाम अगर आप ले लेते हैं या कोई भी हाइड्रोकार्बन चाहे वो एरोमेटिक ही क्यों ना हो लाइक बेंजीन वगैरह, अगर आप इनको पानी में डाल लेते हैं, पानी के साथ ये इमिसिबल हैं और पानी से हल्के हैं, तो लिहाजा सरफेस पे आ जाते हैं।
Melting point, boiling point, viscosities और बाकी physical properties like surface tension वगैरह in general that rise with increase in molecular mass in the homologous series. मतलब जैसे जैसे आप आगे जाएंगे ethene, propene, butene, pentene, hexene, तो मेल्टिंग पॉइंट भी बढ़ेगा, बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ेगा, विस्कोसिटी भी बढ़ेगी, सरफेस टेंशन भी बढ़ेगा, हाँ वोलेटिलिटी कम होती जाएगी। So thank you for listening और ये नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा, uh, उसमें हम केमिकल रिएक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे।